हम सभी लोगों को फल खाना बहुत पसंद होता है, क्योंकि फल हमको स्वाद के साथ साथ सेहत भी देते हैं। तो सभी जो फ्रूट्स होते हैं, उनके अलग अलग health benefits तो होते ही हैं। उनमें से जो एप्पल होता है, उसके health benefits तो कुछ ज़्यादा ही होते हैं और ये हर उम्र के लोगों के लिए बहुत ही सूटेबल फ्रूट होता है। और जो एप्पल होता है, इसको हम छिलके सहित या छिलके हटाकर भी हम इसका सेवन कर सकते हैं। नॉर्मली पीसेस में कट करके हम इसका सेवन करते ही हैं। पर यहाँ पर आज हम ला रहे हैं स्ट्यूड एप्पल, जो कि बहुत ही सारे health benefits लिए हुए होते हैं। और जो स्ट्यूड एप्पल होता है, ये खाने में भी बहुत tasty होता है। तो यहाँ पर आज हम दो प्रकार से बनाएंगे, एक सॉल्टी एंड स्वीट। तो दोनों प्रकार के जो स्ट्यूड एप्पल हैं, वो बहुत ही ज़्यादा health benefits वाले हैं। तो चलिए shakahar sadabahar किचन में आज हम यही बनाते हैं। तो यहाँ पर हमने एप्पल जो है उनको पहले छील लिया है और इनको हमने पीसेस में कट करके जो इसके जो सीड्स वगैरह हैं इनसे हमने इसको क्लीन कर लिया है अच्छे से। और अब एक बर्तन में हम ले लेंगे पानी। तो हमने एक से डेढ़ कप के लगभग इसमें पानी लिया है। तीन से चार एप्पल हैं और एक से डेढ़ कप हमने पानी लिया हुआ है इसमें। और अब हम इसमें डालेंगे तीन से चार लौंग या क्लोव्स, साथ में थोड़ा सा दालचीनी पाउडर। आप इसकी जगह स्टिक भी डाल सकते हैं दालचीनी की। और यहाँ पर डाला है काली मिर्च पाउडर। और इसके ऊपर हमने रख दिया है एक प्लेट को और जो पीसेस हमने कट करके रखे हुए थे उसको हमने रख दिया है स्टीम होने के लिए। तो यहाँ पर हमको जो होल वाली टाइप की प्लेट लेना है ताकि जो स्टीम हमारे अच्छे से जो एप्पल है अच्छे से पक जाएं। और यहाँ पर हम दूसरी प्रकार से जो एप्पल हैं वो बना रहे हैं। तो इसके लिए हमने जो पानी को ले लिया है डेढ़ कप के लगभग, उसमें दालचीनी और हमने लौंग डाली है। इसको भी हम बॉयल आने देंगे। इसमें साथ में हम डालेंगे थोड़ी सी किशमिश। उसमें हमने किशमिश नहीं डाली थी, इसमें हमने किशमिश डाली हुई है, उसमें हमने काली मिर्च डाली थी। और जो एप्पल हैं उसको हम स्टीम कर रहे हैं और यहाँ पर हम इसको पानी में ही बॉईल करेंगे। तो इसको हमने डायरेक्ट पानी में डाला है और वहाँ पर हम उसको स्टीम कर रहे थे। इसको भी हमने ढककर रख दिया है, तो अच्छे से बॉईल आने देंगे। चार से पाँच मिनट में जो एप्पल है अच्छे से बॉईल होने लग जाते हैं। और ये देखिए हमारा जो कम से कम उसके बाद हमने इसको दो मिनट और पकाया है तो जो हमारे एप्पल हैं पक चुके हैं। और यहाँ पर जो स्टीम हो रहे थे वो एप्पल भी हमारे लगभग पक चुके हैं, उसको भी हम थोड़ा चेक करके देखेंगे। हमने फ्लेम ऑफ कर दी है और अब हम चेक करके देखते हैं। दस से बारह मिनट का समय लगा है और जो हमारे एप्पल हैं अच्छे से पक चुके हैं। और जो नीचे पानी बचा हुआ है लौंग और दालचीनी का, इसमें साथ में एप्पल का जो एक्सट्रैक्ट है थोड़ा जूस भी उसमें गिरा है, तो इससे ये बहुत health benefits लिए होता है ये पानी भी। और अब जो हमारे एप्पल हैं इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे काला नमक, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे काली मिर्च। और ये हमारे जो stewed apples हैं सॉल्टी वाले बहुत अच्छे से tasty तैयार हो चुके हैं। और साथ में ही जो हमारे दूसरे वाले जो हमने एप्पल डायरेक्ट बॉईल किए थे विथ रेजिन्स, तो उसमें भी हम थोड़ा सा हनी डालेंगे। आप चाहें तो इसमें ऊपर से कैस्टर शुगर डाल सकते हैं या चाहें तो आप जेगरी भी डाल सकते हैं। उसको जेगरी या शुगर को बॉयल होते समय ही डाल दें। और इस प्रकार से जो हमारे जो stewed apples हैं स्वीट वाले ये भी तैयार हो गए हैं।
ये ध्यान रखें कि जब आप हनी डालें तब तक हमारे एप्पल ठंडे हो चुके होने चाहिए। और इस प्रकार से हमारे सॉल्टी एंड स्वीट जो दोनों हैं जो स्ट्यूड एप्पल हैं तैयार हो चुके हैं और साथ में ही हमको बहुत हेल्दी ड्रिंक्स भी मिले हैं। और इन सारे stewed apples के साथ में ही आप चाहें तो अन्य जो फ्रूट्स होते हैं सीजनल फ्रूट्स, उनका भी सेवन कर सकते हैं, क्योंकि मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में फलों का सेवन ही सबसे ज़्यादा लाभदायक होता है। और इससे आप बहुत सारे हेल्थ benefits तो लेते ही हैं, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम भी एकदम परफेक्ट हो जाता है। तो आप अपने दिन की शुरुआत ये लौकी कुकम्बर जूस, उसके बाद स्ट्यूड एप्पल, चाहे वो सॉल्टी हो चाहे वो स्वीट हो, उससे करें। उसके आधे घंटे के बाद में आप जो भी नाश्ता लेना चाहें ले सकते हैं। और यदि आप चाहें तो जो फ्रूट्स हैं, जो सीजनल फ्रूट्स होते हैं, उनका सेवन करें। चाहे तो आप उसको मिक्स करके खाएं, चाहे तो आप उनको अलग-अलग खाएं, सभी में आपको हेल्थ benefits मिलेंगे। और ऊपर से हम थोड़े से इसमें जो फ्रूट सलाद है, इसमें हम थोड़े से पुदीना के जो पत्ते हैं वो भी कट करके डालते हैं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, मेरी इस simple but must try recipe को आप लोग ज़रूर ट्राई करें और कैसी बनी इसका फीडबैक भी मुझे ज़रूर दें। मेरे चैनल shakahar sadabahar को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट भी ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं किसी अन्य रेसिपी के साथ मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, jai jinendra.